गुड मॉर्निंग टेंथ क्लास कैसे हो बच्चों? आई होप कि आप बहुत अच्छे होंगे। ठीक है तो आजकल जो हमारा टॉपिक हमने शुरू किया है चैप्टर वह है हमारा प्राकृतिक संसाधनों का संपोषित प्रबंधन, ठीक है? यानी कि प्राकृतिक संसाधनों का हम प्रबंधन किस प्रकार कर सकते हैं। जैसे पिछले लेक्चर में आपको बताया था कि प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं, जो भी हमारी पृथ्वी पर उपस्थित संसाधन हैं जिनका उपयोग हम करते हैं, जैसे हवा है, पानी है, मृदा है, ठीक है, जंगल है, वाइल्ड लाइफ है, ठीक है, सभी चीज़ें क्या हैं हमके प्राकृतिक संसाधन हैं जिनका उपयोग हम करते हैं, ठीक है। जब तक हम इनका उचित उपयोग करते हैं, सीमित उपयोग करते हैं, तो ये क्या है, फलती फूलती हैं। अगर हम इनका अत्यधिक दोहन करेंगे तो ये क्या होती हैं, नष्ट होने के कगार पर रहती है। इसलिए हम क्या कर रहे हैं, इस चैप्टर को यहाँ पर पढ़ रहे हैं कि कैसे हम अपनी पृथ्वी को संसाधन युक्त रख सकें, ठीक है, संसाधन विमुक्त नहीं, संसाधनों से युक्त रख सकें, तो इसीलिए चैप्टर लगाया गया। पिछले लेक्चर पर हमने बात करी थी फाइव आर की, ठीक है, याद होगा आपको क्या क्या है बच्चों फाइव आर. पहला था क्या, रिफ्यूज़, ठीक है, फिर क्या था रिड्यूस, फिर रीयूज़, रिपर्पज और रिसाइकिल, ठीक है। तो आपको हमेशा क्या करना है, फाइव आर याद रखना है, ठीक है। तो देखते हैं आगे कि हमें संसाधनों के प्रबंधन की आवश्यकता क्यों पड़ी। <clears throat> देखो बच्चों, संसाधन तो आप समझ गए हैं ना, प्रबंधन क्या हुआ, देखो किसी भी चीज़ का मैनेजमेंट करना क्या कहलाता है, प्रबंधन कहता है। जैसे हमारा स्कूल है ना, तो हमारे स्कूल में क्या है, 500 के करीब बच्चे हैं। तो अगर हम क्या करेंगे, पहले हमने उनको क्या करा, अलग-अलग क्लासों में डिवाइड कर दिया, फिर अलग-अलग टीचर्स उनको पढ़ाने के लिए रख दिए। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो क्या होगा, विद्यालय में अफरा तफरी मच जाएगी, हल्ला गुल्ला हो जाएगा और कोई भी बच्चा प्रॉपरली पढ़ नहीं पाएगा। अगर हम सबको एक साथ, हर छोटे बड़े को एक साथ पढ़ाएं, ठीक है। तो ये क्या है, विद्यालय मैनेजमेंट है। ऐसे ही क्या हो रहा है, हमें संसाधनों का प्रबंधन करने की आवश्यकता है। प्रबंधन मतलब किसी भी चीज़ को टैकल करना, यानी कि उसको हम कैसे चीज़ों को संभालते हुए आगे बढ़ें, ठीक है। एक प्री प्रबंधन उसका होना चाहिए, ठीक है, ताकि हम उसके लिए क्या कर सकें, नए नए प्रयोजन कर सकें या उसको हम <clears throat> कैसे टैकल करें, इन बातों में हम पहले से ही विचार करें, ताकि आने वाले समय में जो भी हमारे संसाधन हैं वो क्या है, कम ना पड़े, नष्ट ना हो जाए। ठीक है, तो प्रबंधन क्या हुआ कि किसी भी चीज़ का मैनेजमेंट करना, ठीक है। केवल सड़कें एवं इमारत ही नहीं, परंतु वो सारी वस्तुएँ जिनका उपयोग हम करते हैं, जैसे भोजन है, कपड़े हैं, पुस्तक, खिलौने, फर्नीचर, औजार, वाहन इत्यादि सभी हमें कहाँ से मिले हैं, पृथ्वी से मिले हैं, ठीक है। पृथ्वी पर उपलब्ध प्राकृतिक संसाधनों से ही क्या हो रहे हैं, हमें ये सारी चीज़ें मिल रही हैं। क्या है वो सारी चीज़ें, भोजन है, कपड़े हैं, पुस्तकें हैं, खिलौने हैं, फर्नीचर है, वाहन है तो ये सब हमने कहाँ से प्राप्त किए? प्रकृति में उपस्थित प्राका जो प्राकृतिक संसाधन है, उनसे ही हमने क्या करें, यूज़ किए। हम केवल एक ही पृथ्वी के बाहर से प्राप्त करते हैं और वो क्या है, ऊर्जा है, ठीक है। सूर्य का प्रकाश क्या है, <clears throat> पृथ्वी से बाहर से आता है <clears throat> और वो हमें क्या देता है, ऊर्जा देता है, ठीक है। तो इसलिए हमारा कर्तव्य क्या है कि हम अपने संसाधनों को विवेकपूर्ण ढंग से, पिछले चैप्टर में भी बात करी थी, विवेकपूर्ण ढंग से बुद्धिमत्तापूर्वक क्या करेंगे, इनका उपयोग करेंगे, ठीक है। क्योंकि ये संसाधन असीमित नहीं है, ठीक है। कुछ संसाधन तो असीमित हैं, ठीक है, और कुछ संसाधन क्या है, सीमित है। तो इसलिए हमको क्या करना पड़ेगा कि उनमें उनका मैनेजमेंट करना पड़ेगा कि किस संसाधन का हम विवेकपूर्ण या बुद्धिमत्ता उपयोग करें ताकि वो आने वाली जनरेशन के लिए भी क्या रहे, सुरक्षित रहे और हम भी उसका प्रयोग कर सकें, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हम उसका उपयोग नहीं करें, आगे के लिए सही से नहीं, हम भी उसका उपयोग करें, लेकिन क्या तरीके से करें, विवेकपूर्ण करें, जितना हमारे को यूज़ होता है उतना ही करें, अत्यधिक उसका उपयोग, उसका दोहन ना करें, ठीक है। जैसे बच्चों आपको पता है कि सास स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार के कारण, ठीक है, जैसे हमारी मेडिकल <clears throat> में जब से तरक्की हुई है हमारे देश की, तो उससे क्या हो रहा है कि जनसंख्या में तीव्र वृद्धि हुई है, है ना। तो जैसे पहले क्या था, मृत्यु रेट बहुत अधिक था, स्वास्थ्य सेवाओं की वजह से मृत्यु रेट घट गया है और जनसंख्या वृद्धि तो कंटिन्यू है, तो उससे क्या होगा, ओवर पॉपुलेशन हमारे देश में हो गई है, ठीक है। जनसंख्या इतनी वृद्धि हो गई है तो उससे क्या होगा, जितने लोग होंगे उतनी ही डिमांड भी बढ़ती है ना हर चीज़ की। आप ही अपने घर में देख लीजिए, अगर आप घर में चार जने हैं तो ठीक है, अगर कभी मेहमान आ जाते हैं या कोई आपके कज़न्स आ जाते हैं तो फिर क्या होता है, <clears throat> हर चीज़ के लिए आपको क्या करना पड़ता है, वेट करना पड़ता है, ठीक है। वॉशरूम का यूज़ है, खाने के लिए है, हर चीज़ में क्या होता है, <clears throat> हर चीज़ हमारी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो इसी प्रकार क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन होगा तो क्या होगा, उससे उतने ही जो प्राकृतिक संसाधन हैं उनके, उनकी रिक्वायरमेंट भी, उनकी आवश्यकताएँ भी क्या होंगी, बढ़ जाएँगी, और जो प्राकृतिक संसाधन है उसका यूज़ भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हमें क्या करना है, इन संसाधनों का अपनी जनसंख्या को देखते हुए बुद्धिमत्तापूर्ण, विवेकपूर्ण क्या करना है, प्रयोग करना है, ताकि ये दीर्घकालिक दृष्टिकोण को ध्यान में रख, रखते हुए हमें आने वाली कई पीढ़ियों तक इनका क्या करना है, <clears throat> दोहन होने से, शोषण होने से रोकना है और इनका सस्टेनेबल <clears throat> तरीके से क्या करना है, यूज़ करना है, संपोषित तरीके से इनका यूज़ करना है, ठीक है, कि हम भी यूज़ करें, हमारे आने वाली पीढ़ी भी यूज़ करे, उसकी आने वाली पीढ़ी भी यूज़ करे। ये तभी पॉसिबल है बच्चों जब हम इसका क्या करेंगे, जितना हमें आवश्यकता है उतना ही हम यूज़ करेंगे, उसका मिसयूज़ नहीं करेंगे और हम क्या करेंगे, लोगों को इसके प्रति क्या करेंगे, जागरूक करेंगे, ठीक है। और यह भी इस बात, इस प्रबंधन में, ठीक है, देखते हैं, इस प्रबंधन में यह भी आवश्यक है, ठीक है, देखिए इस प्रबंधन में यह भी आवश्यक है या सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि इसका वितरण सभी वर्गों में समान रूप से हो, न कि मुट्ठी भर अमीर और शक्तिशाली लोगों के को ही लाभ मिले, ठीक है। अब प्रकृति ने हमें संसाधन दिए हैं, ठीक है, तो प्रकृति तो किसी में भेदभाव नहीं करती है, अमीर है गरीब है उसके लिए तो सभी बराबर है। <clears throat> तो कहने का मतलब ये है कि जो प्राकृतिक संसाधन है केवल वो जो शक्तिशाली लोग हैं या अमीर लोग हैं उन्हीं को उसका लाभ ना मिले, सब धरती सबकी है, संसाधन सबके हैं, तो सबको ही इक्वली उसका लाभ भी मिलना चाहिए, ठीक है। एक बात पर और ध्यान देने की आवश्यकता है कि हम संसाधनों का दोहन करते हैं तो हम पर्यावरण को भी क्षति पहुंचाते हैं, ठीक है ना। <clears throat> जैसे उदाहरण के लिए खनन से प्रदूषण होता है, क्योंकि धातुओं के निष्कर्षण के साथ साथ बड़ी मात्रा में धातु मल निकलता है। अतः संशोधित संपोषित प्राकृतिक संसाधनों के प्रबंधन में अपशिष्टों के सुरक्षित निपटारण की व्यवस्था भी होनी चाहिए, ठीक है। क्या कह रहा है देखिए कि इस बात पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है कि जब हम इन संसाधनों का दोहन करते हैं, ठीक है ना, जब हम किसी भी चीज़ का अत्यधिक दोहन करते हैं तो उससे क्या होगा, हमारे जो पर्यावरण है उसमें प्रदूषण की मात्रा बढ़ जाती है। जैसे कि कह रहा है कि हम धातु निकालते हैं तो उसके साथ अन्य चीज़ें भी आती हैं जिससे पर्यावरण को नुकसान पहुंचता है। तो इन सब का भी हमको क्या करना चाहिए, प्रबंधन करना चाहिए, ठीक है, मैनेजमेंट करना चाहिए। संपोषित विकास, ठीक है, संपोषित विकास व प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण की वर्तमान वैश्विक चिंताएँ हमारे देश में प्राकृतिक संरक्षण की लंबी पारंपरिक संस्कृति की तुलना में हाल ही की है। पूर्व ऐतिहासिक भारत में प्रकृति संरक्षण व संपोषित विकास के सिद्धांत की स्थिरता अपने सबसे अच्छे रूप में स्थापित की गई थी, ठीक है। कह रहा है कि अब जो ये संपोषित विकास की संकल्पना आई है ये तो अब आई है, लेकिन हमारे जो ऋषि मुनि थे या हमारे जो पूर्वज रहे थे, उन्होंने क्या किया था, प्रकृति को इतने प्यार से रखा था, इतने अच्छे से उसका मैनेजमेंट किया था कि हम उसका यूज़ तो करते थे, लेकिन हम उसकी <clears throat> क्या सहेज कर भी रखते थे ताकि हम क्या करें, आने वाली पीढ़ी हमारी उनको देख पाए, उनका यूज़ भी कर पाए, ठीक है। हमारा प्राचीन साहित्य ऐसे उदाहरणों से भरा है जहाँ पर मूल्य और प्रकृति के प्रति मनुष्य की संवेदनाओं <clears throat> क्या होती हैं, स्थापित की गई हैं। जैसे आपने देखा होगा ना बच्चों कि आपके घर में तुलसी का पेड़ होगा, ठीक है, या आपके घर के आसपास पीपल का पेड़ होगा, आंवले का पेड़ होगा, तो इन सबको जीवित रखने के लिए <clears throat> इनको धर्म से जोड़ दिया गया, ठीक है, कि अगर आप इसको नुकसान पहुंचाओगे तो आपको पाप लगेगा, है ना। <clears throat> तो इससे क्या हो रहा है कि हमने क्या करा, कुछ जो हमारे लिए अति आवश्यक या लाभकारी पेड़ थे उनको हमने क्या करा है, प्रकृति में अपने धर्म के साथ जोड़कर सहेज कर रखा है। और ये हम हमारे घर में छोटे से छोटा बच्चा भी डाल चाहता है या जानता है कि जो तुलसी का पेड़ होता है उसको तोड़ना नहीं चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्या कर रहे हैं, बच्चों में संस्कार भर रहे हैं ताकि वो अपनी प्रकृति के प्रति उसको प्रेम हो, ठीक है, लगाव हो और वो क्या करे, उनकी पूजा करे जैसे कि वो भगवान की पूजा करता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें कहाँ धर्म के और आस्था के साथ जोड़ी गई हैं कि प्रकृति को नुकसान नहीं पहुंचाना है, उसके साथ उसको <clears throat> साथ लेके आगे चलना है ताकि वो क्या हो जाए, सदियों तक चलती रहे, ठीक है। वैदिक काल के दौरान जंगल वनस्पति के उत्पादक व साथ ही सुरक्षात्मक पहलू दोनों पर ही जोर दिया जाता था, ठीक है ना। तो वैदिक काल में क्या कर रहा है, जंगली जो जंगल में वनस्पति थी उत्पादक के साथ साथ उसकी सुरक्षा भी की जाती। पेड़ पौधे तो लगाए ही जाते थे, लेकिन वन्य जीवों से उनकी सुरक्षा भी की जाती थी ताकि वो अत्यधिक उसको नुकसान ना पहुँचे। वैदिक काल के अंत में कृषि एक प्रमुख आर्थिक गतिविधि के रूप में उभरी। यह वह समय था जब पवित्र जंगलों, गुफाओं, पवित्र गलियारों व विभिन्न प्रकार के जातीय वन की प्रथाओं जैसे सांस्कृतिक परिदृश्य की अवधारणा विकसित हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि <clears throat> जो वैदिक काल था उसमें क्या कर रहे थे कि हम सब चीज़ को क्या कर रहे थे, सहेज कर चलते आ रहे थे, ठीक है। वैदिक काल के बाद भी ये क्या हुई, लगातार चलती रही <clears throat> और व्यापक श्रेणी की जातियाँ वन की प्रथाओं का परंपराओं, प्रथाओं और अनुष्ठान के साथ साथ एकीकृत एकीकृत करते हुए प्राकृतिक संसाधनों की सुरक्षा भी क्या होती थी, की जाती थी, ठीक है। तो हमारे देश में तो क्या है कि हम प्रकृति से ही जुड़े हुए हैं, हम प्रकृति की चीज़ों का उपयोग भी करते थे और उनको सहेज के भी रखते थे और अपने बच्चों में भी ये संस्कार डालते थे कि प्रकृति ही हमारे लिए क्या है, <clears throat> सब कुछ है, ठीक है।
ठीक है तो यहाँ पर क्या हो गया आपका, ये जो टॉपिक है कि हमें प्रबंधन की आवश्यकता क्यों होती है? तो समझ गए हमें कि हमें प्राकृतिक जो संपदा है हमारे उसके प्रबंधन की आवश्यकता क्यों होती है, ठीक है? तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिए हैं, देखो बच्चों, पर्यावरण मित्र बनाने के लिए आप अपनी आदतों में कौन सा परिवर्तन ला सकते हैं, ठीक है? पर्यावरण मित्र बनाने के लिए आप अपनी आदतों में कौन से परिवर्तन ला सकते हैं, ठीक है? तो हम क्या हैं कि जैसे आपने पढ़ा है फाइव are, अगर हम क्या करें इस फाइव are को अपने लाइफ में ले आएँ, ठीक है ना, <clears throat> तो उससे हम क्या कर सकते हैं, अपनी आदतों में परिवर्तन ला सकते हैं, ठीक हो गया। दूसरा क्वेश्चन है कि संसाधनों <clears throat> संसाधनों के दोहन के लिए कम अवधि के उद्देश्य की परियोजना से हमें क्या लाभ हो सकते हैं, ठीक है। तो संसाधनों के दोहन के लिए हमें कम अवधि में क्या लाभ हो सकते हैं? देखिए जो हाँ, जो लाभ है वो कौन कमाएगा, जो इंडस्ट्रियलिस्ट होगा, जो उद्योगपति होगा वही लाभ कमाएगा, क्योंकि वो क्या कर रहा है कि वहाँ से क्या कर रहा है, कम से कम समय में पेड़ पौधों का अत्यधिक दोहन कर रहा है, चाहे वो फर्नीचर बनाने के लिए हो, चाहे वो अन्य चीज़ों के लिए हो, तो वही क्या कर सकता है, लाभ कमा सकता है। कम से कम समय में वही लाभ कमा सकता है जो कि जंगलों को क्या है ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा, है ना। फिर है आपका, यह लाभ लंबी अवधि को ध्यान में रखकर बनाई गई परियोजना के लाभ से किस प्रकार भिन्न है, ठीक है। कम उद्देश्यों में जो परियोजनाओं का एकमात्र लाभ यह होता है कि बच्चों उसमें <clears throat> अधिक से अधिक दोहन होता है, लेकिन जो लंबी अवधि की होती है उसमें क्या होता है, हम एक मैनेजमेंट के थ्रू, ठीक है, यानी कि हम अपने उत्तरदायित्वों को भी ध्यान में रखते हुए कि प्रकृति के प्रति हमारे क्या उत्तरदायित्व हैं उसको लेते हुए चलते हैं और हम क्या करते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की ओर बढ़ते हैं, जिससे कि आने वाली पीढ़ियाँ भी क्या कर सकें, ये प्राकृतिक संसाधनों का <clears throat> लाभ ले सकें, ठीक है। फिर पूछ रहा है लास्ट में कि आपके विचार में, क्या आपके विचार में संसाधनों का समान वितरण होना चाहिए? संसाधनों के समान वितरण के बिना समान वितरण के बिना ना सॉरी समान वितरण के विरुद्ध कौन सी ताकतें कार्य कर सकती हैं, ठीक है। तो क्या होगा कि हमारी धरती, अभी जैसे आपको शुरू में बताया कि जो हमारी धरती है वो क्या है, सभी के लिए समान है, प्राकृतिक संसाधन भी सभी के लिए क्या है, समान है, तो उनका वितरण भी क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए। लेकिन क्या होता है, <clears throat> कुछ अगर शक्तिशाली या पावरफुल लोग इसका उपयोग करते हैं तो क्या होगा, समान वितरण नहीं होगा, कुछ तो लग्जूरियस लाइफ जिएँगे और कुछ जी ही नहीं पाएँगे। तो उससे क्या होगा, एक गैपिंग शुरू हो जाएगी और एक संघर्ष शुरू हो जाएगा, जो कि क्या है, प्राकृतिक संसाधनों के लिए अच्छा नहीं है या हमारे वातावरण के लिए, या हम कह सकते हैं हमारे आपसी जो संघर्ष है वो कभी भी अच्छा नहीं होता है। तो इसलिए हमें मिलजुल कर क्या करना चाहिए, प्यार से रहना चाहिए और सबको प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करना देना चाहिए, लेकिन कैसा उपयोग, बुद्धिमत्तापूर्ण उपयोग। ठीक है बच्चों, तो आप इसको, इन क्वेश्चंस को क्या करेंगे, अपनी कॉपी में लिख लेंगे। पहले तो आप जब पिछले लेक्चर में आपको पढ़ाया था, क्या फाइव are पढ़ाया था ना, तो उसको आप क्या करेंगे, अपनी कॉपी में लिख लेंगे। ठीक है, उसके बाद ये वाले जो है क्वेश्चन आप कर लेंगे। ठीक है, कि पहले जो लिखेंगे कि जो पर्यावरण है, प्राकृतिक संसाधन है, वो क्या है, उसके बाद करेंगे। ठीक है, तो इसको मैं आपको भेज दूँगी, उसके बाद आप इसको कर लीजिएगा। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना ही। फिर नेक्स्ट टॉपिक पे हम वन एंड वन्य जीवन के बारे में बात करेंगे। ठीक है, thank you.